बेटी को ससुराल में आकर कार से उतारा जाता है बहू रानी बनाकर, तो वो भी उत्सव है। दादी सास, भुआ सास, मौसी सास, चाची सास, पड़ोसी सास, अड़ोसी सास, सबकी सब आती हैं और बहू का स्वागत करती हैं, दिया जलाती हैं, आरती करती हैं, तिलक लगाती हैं, मीठा मुंह करवाती हैं और उसको लक्ष्मी का दर्जा देती हैं। भगवान विष्णु की पत्नी लक्ष्मी का दर्जा देती हैं, घर में ले जाती हैं। ये सनातन संस्कृति का अंश बता रहा हूँ, पाठ है। और अच्छा, बहू भी कोई कम नहीं करती, बहू भी अच्छा करती है। सास के पैर, दादी सास के, चाची सास के, मौसी सास के, बुआ सास के, पड़ोसी सास के, सबके पैर छुवे, सबके ढोक मारे, सबके पैर पड़े, आशीर्वाद लेवे। अब आज इंद्रदेव महात्मा की बात सिद्ध हो रही है प्रवचन से। अगर कोई नई बहू घर में आके पैर छूती है बुजुर्गों के, तो इसका मतलब सीधा है कि हमारी परंपरा यही कहती है कि हमारे घर में बहू को आते ही देवताओं को पूजना रहता है। सासू देवता है, ससुर देवता है, पति देवता है, जेठ जी देवता है, पड़ोसी देवता है, ये सब देवता हैं हमारे लिए। हम इनका आशीर्वाद लेके गृहस्थ में प्रवेश करते हैं, तब हमारा गृहस्थ कहीं सफल होता है। इसीलिए बंधुओं, ज्यादातर पंडाल में गृहस्थ बैठा हुआ है, अपने गृहस्थ को खुश रखने के लिए हमेशा अपने बुजुर्गों का, अपने से बड़ों का आशीर्वाद लेते रहना चाहिए। कभी संकोच ना करो पैर छूने में, प्रणाम करने में। भारत के अंदर क्या पूरे विश्व में एक ही संस्कृति तो है पैर छूने वाली, बाकी दूसरी संस्कृति में पैर छूने की परंपरा नहीं है। देखो, इस्लाम में पैर छुए नहीं जाते, ईसाइयत में पैर छुए नहीं जाते। तुम ही महान हो इन चीजों में।